मेरा लड़का सुनता नहीं है, बहुत gussa करता है, इसके बारे में आज बातचीत करेंगे। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। काफ़ी सारे माँ बाप की ये शिकायत रहती है कि हमारा लड़का सुनता नहीं है, बड़ा हो गया है, सत्रह अठारह साल की उम्र हो गई, अभी बहुत ज़्यादा gussa करता है, अपनी लगाता है, बिल्कुल मानता नहीं है, पढ़ाई करता नहीं है, पैसे की डिमांड करता है और अपना ही लगा देगा। अभी अभी एक माँ बाप मेरे पास में एक बच्चे को लेके आए। बच्चा बोलता है कि नहीं, मुझे है ना मेरे नाना नानी के पास में रखो, मैं वहाँ पढ़ूंगा। तो नाना नानी उसके रहते हैं सौ किलोमीटर दूर अकोला से, और वहाँ उसको रहना है और वहाँ रह के उसको पढ़ाई करना। बोले वहाँ कॉलेज में डालो, वहाँ I T I में डालो। अब वहाँ I T I में क्यों डालने का है और वहाँ क्यों? क्योंकि वो नाना नानी जो है वो बड़े प्यार से उसको रखते हैं, उसके ऊपर कोई gussa करेंगे नहीं, चिल्लाएंगे नहीं, चीखेंगे नहीं, पढ़ाई किया तो ठीक है, नहीं किया तो ठीक है, कब जाता कब आता जैसा भी है, उसको बहुत ही खुली छूट दी हुई है। तो इनको पिताजी को और इधर उसके मम्मी को बहुत तकलीफ है कि भाई वहां रखे तो ये तो बिल्कुल ही ये रहता है, मतलब खुला रहता है, फ्री रहता है, उसको तो पढ़ाई करता नहीं है, कभी भी घर पे आएगा, कुछ भी डिमांड करेगा और उसकी नानी उसको बना के देंगी जो भी चाहिए, वो पैसे की भी डिमांड करेगा और फिर कुछ डिसिप्लिन ही नहीं है। अभी हुआ क्या कि जैसा उसको ये पता चला कि यहाँ मुझे बहुत सारी इनहिबिशंस आ रही है, यहाँ बहुत सारी डिसिप्लिन आ रही है माँ बाप की तरफ, और उसको मालूम हो गया कि कभी भी जब जाता है वो अपने नानी के पास में, नाना के पास में, तो वहाँ उसको खुली छूट मिलती है। फिर वो उसको एक दो, एक दो बार मालूम पड़ गया ऐसा कि वहाँ फ्री है, तो फिर वहीं हो जाने का जिद करता है। अभी माँ बाप ने करना क्या, जब वो लेके आया तो मैंने बोला भाई आप बोल रहे हैं कि ठीक है उसने हमारे पास में रहना चाहिए, यहाँ पढ़ाई करना चाहिए, सब चाहिए ठीक है, मगर वो नहीं करता है तो फिर आप क्या कर रहे हैं? बेसिकली प्रॉब्लम ये होता है कि माँ बाप बच्चे को डिसिप्लिन लगाते नहीं है, अनुशासन लगाते नहीं है, उसका कुछ भी इम्पैक्ट नहीं है। वो यदि पढ़ाई करता नहीं है कोई इम्पैक्ट नहीं, वो घर पे लेट आएगा उसका कोई इम्पैक्ट नहीं, वो चिल्लाएगा चीखेगा उसका कोई इम्पैक्ट नहीं, उसको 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 कोई पनिशमेंट नहीं है, उसके ऊपर कोई उसका प्रभाव दुष्परिणाम कुछ भी नहीं है। वो उसके सिस्टर के ऊपर चिल्लाएगा, उसको मारेगा, हाथ उठाएगा तो उसका कोई इम्पैक्ट नहीं है, कभी माँ के ऊपर चिल्लाएगा तो उसका कोई मतलब कुछ भी नहीं है। उल्टा माँ बाप डरते हैं बच्चों को कि नहीं नहीं उसको कुछ बोल दिया तो वो निकल जाएगा, उसको कुछ बोल दिया तो बोलेगा मैं घर से निकल जाऊंगा या खुदकुशी करूंगा, नहीं नहीं उसको मत बोलो, उसको मत बोलो, ऐसा बोलते हैं। और फिर उसके धौस में रहते, उसके थ्रेट में रहते कि ये कुछ करेंगे करके।
मतलब अभी किसने किसको थ्रेट देना है या किसने किसको डिसिप्लिन में रखना है। देखो अभी बच्चों लोगों ने अभी माँ बाप को डिसिप्लिन रखना चालू किया। कौन से उनको जैसा चाहिए वैसा वो माँ बाप को रखते हैं। उनको इतना मनी चाहिए, पॉकेट मनी, उनको मोबाइल चाहिए, उनको बाइक चाहिए, सब चाहिए ही चाहिए, और माँ बाप को जो चाहिए वो देंगे नहीं। सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम है कि माँ बाप जो डिमांड करते बच्चों के ऊपर वो करते हैं और बाद में उन्होंने नहीं बोला तो कुछ नहीं करते, विड्रॉ कर लेते, चुप बैठते, ठीक है भाई मानता नहीं तो हम क्या करें। उनको ऐसा लगता है कि हमारे बचपन में हमको मिला नहीं, चलो अभी इसको दे दो। एक तो ये है, या फिर अभी सब बच्चे और सब माँ बाप कंपेयर करते कि देखो बाजू वाले का लड़का जो उसको तो सब दिया उसके माँ बाप ने, फिर अपन ने क्यों देना नहीं, तो इसलिए अपन देना चालू कर देते हैं। मतलब ऐसी बात होती रहती है और उसमें बच्चा बिगड़ जाता है। क्या होता है कि बचपन से ही ये आदत समझो ऐसी लग गई कि जो बोला वो दिया, जो बोला वो दिया, जो बोला वो दिया, तो उसका ब्रेन पैटर्न वैसा हो जाता है, उसका फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस बिल्कुल रहता नहीं है। उसको एक आदत लग जाती है कि मांगने के बाद में तुरंत मिलना ही चाहिए, नहीं मिला उसको तो फिर वो तुरंत चीखना चिल्लाना चालू कर देगा। तो इस तरह का वो ब्रेन पैटर्न बन जाता है और वो चीखना चिल्लाना नहीं होना करके माँ बाप भी दे देते हैं और फिर वो विशियस साइकिल बढ़ते जाता है। माँ बाप को मैं काउंसलिंग करता हूँ, उनको बोलता हूँ कि देखो अभी इसमें जीतता कौन है, बोले जीतता हरदम हमारा बेटा ही। तो फिर आप उसकी जिद पूरी करते जाएंगे क्या बार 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 बार, कि आप उसको जैसा चाहिए वैसा डिसिप्लिन लगाएंगे, वो तो आपको करना ही पड़ेगा। तो जो माँ बाप मानते हैं तो उनका लड़का डिसिप्लिन होके फिर वो पढ़ाई करना चालू कर देता है। जो माँ बाप मानते नहीं है कि नहीं भाई हम कुछ नहीं कर सकते, देखो हम क्या करें, फिर हमारे पिताजी माताजी उसके लाड़ प्यार पूरे करते हैं, फिर मुझे तो बाहर रहना पड़ता है, फिर ये तो उसके दोस्त को तो सब मिलता है, फिर अपन ने कैसा नहीं बोलना वगैरह वगैरह, ये बच्चे बिगड़ जाते हैं। अभी चॉइस माँ बाप का है कि अभी इस समय एक लेवल आ गई, इसके बाद में अभी सकम होना है, वो जैसा बोल रहा है वैसा करना है, या फिर अपने को जैसा चाहिए वैसा उसको अनुशासन डिसिप्लिन लगाने का है। जवाब माँ बाप ने देना है और वो करेंगे माँ बाप तो फिर बच्चा लाइन पे रहेगा, अदरवाइज अभी बच्चे हाथ के बाहर कब निकल जाएंगे कुछ बोल नहीं सकते। और अभी लड़का नहीं, अभी लड़कियां भी हाथ से बाहर निकल रही है, तो उनके ऊपर भी कुछ डिसिप्लिन नहीं रही है। पहले ऐसा था कि हमारे इसमें हमारे देश में कि नहीं, नहीं लड़कियां जरा बोले तो जरा डिसिप्लिन रहती थी, लड़कियां मानती थी माँ बाप का, लड़कियां जरा सबमिसिव रहती थी। अभी वो नहीं रहा है। अभी लड़कियां अभी बहुत अग्रेसिव हो जाती है, बहुत अपने मन जैसा करती है, बहुत डिमांडिंग है, डोमिनेटिंग रहती है लड़कियां भी, और फिर उनको कंट्रोल करना माँ बाप को बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अभी चॉइस माँ बाप का है कि पहले से ही उसको कैसा कंट्रोल में रखे और डिसिप्लिन उसको रखते हैं। जो भी रूल्स, नीति नियम जो भी है वो हमने डाल के रखे हुए, वहां से वो ऑपरेट करते हैं कि जैसा जिसको चाहिए वैसा ऑपरेट करता है। वो माँ बाप ने एक बार तय कर लिया तो सभी का जीवन अच्छा हो जाएगा और बच्चे बड़े होकर एक अच्छे नागरिक बन सकते हैं। Thank you very much. ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो सभी माँ बाप को शेयर करो।